तो Intext question page eighteen से क्वेश्चन नंबर वन करते हैं। You have been provided with three test tubes. आपको तीन test tubes दी गई हैं। One of them contains distilled water, एक में उनमें से distilled water है, and the other two contain an acidic solution and a basic solution. तो यहाँ पर कहा है वन ऑफ देम कंटेन्स, ये तीनों test tubes मैंने बना दी हैं। अब आपसे कहा है कि one of them contains distilled water in it. तो सपोज एक में क्या है आपका यहाँ पर distilled water है, राइट। दूसरे में क्या है, and the other two contain an acidic solution and a basic solution. बाकी दोनों में एक acidic solution होगा और एक होगा basic solution respectively. If you are given only red litmus, यदि आपको केवल red litmus paper दिया है, आपको लिटमस पेपर कौन सा दिया हुआ है, red litmus, ये आपके पास एक red litmus paper है, ठीक है, रेड लिटमस। तो क्या होगा, how will you identify the contents of each other. अब यहाँ पर लिखा नहीं है, आपको नहीं पता किसमें आपके पास acidic solution है, किसमें बेसिक सॉल्यूशन है और किसमें आपके पास distilled water, you know don't know. अब हम कैसे इसको रिकॉग्नाइज करेंगे, ठीक है। आप इसको, मैंने यहाँ पर रेड लिटमस लिया, आप ब्लू से भी कर सकते हो, लेकिन रेड लिटमस से रेड लिटमस से हम कैसे करने वाले हैं पहले हम ये देखेंगे, ठीक है। तो अब कैसे करना है इसको रेड लिटमस से, वो हम देखने वाले हैं। तो ये रेड लिटमस मैंने लिया है। अब इस रेड लिटमस को मैं तीनों test tubes में डिप करूँगी और तुम्हें पता है रेड लिटमस यदि acidic solution होगा तो उसमें एसिडिक रहेगा, बेसिक होगा तो उसमें ब्लू में टर्न होगा, और न्यूट्रल में तो कोई चेंज होता ही नहीं है, चाहे वो रेड लिटमस हो चाहे वो ब्लू लिटमस हो, किसी में भी चेंज नहीं होगा। तो यदि हम डुबोते हैं इस लिटमस पेपर को और रेड लिटमस पेपर रेड का रेड ही रहेगा, यानी ना तो वो बे बेस है, ठीक है, बेस तो नहीं है वो, लेकिन ये वो एसिड भी हो सकता है और वो न्यूट्रल सॉल्यूशन भी हो सकता है। लेकिन जिसमें वो ब्लू में टर्न हो जाएगा उसको हम मान लेंगे कि वो एक बेसिक सॉल्यूशन है, ठीक है। अभी हमें नहीं पता है, हम इसको डिप करके देख रहे हैं क्या कोई चेंज आता है या नहीं आता है, ठीक है। इन दोनों में सपोज़ मेरे में कोई चेंज नहीं आया है। अब मैं तीसरे में डालूंगी इसको, रेड लिटमस को, राइट। और जब रेड लिटमस को मैंने तीसरे में डाला और सपोज़ वो वहाँ पर जो डिप पोर्शन है वो ब्लू में हो जाएगा, ठीक है। अब यदि ये ब्लू में हो जाएगा तो यानी क्या होगा आपका, ब्लू में टर्न हो जाएगा, ब्लू में चेंज हो जाएगा इसका कलर, यानी कि ये कैसा हो गया आपका, ये बेस है। अब सपोज़ मैंने यहाँ पर दिखा दिया आपको कि ये यहाँ पर ब्लू में टर्न हो गया, रेड लिटमस ब्लू में जब टर्न होगा, यानी हमें क्या आइडेंटिफाई हुआ, हमें ये आइडेंटिफाई हो गया कि ये एक बेसिक सॉल्यूशन है, ठीक है। अब ये दोनों अभी भी हमको नहीं पता क्या है, राइट। अब ये रेड, अब हमने क्या करना है, रेड लिटमस को डालना है। सपोज़ मैंने रेड लिटमस डाला अब हम यहाँ से इस लिटमस को निकाल लेंगे, जो ब्लू पार्ट हुआ है उसको डिप करेंगे। यदि वो किसी में रेड होगा यानी कि वो हमारा एसिडिक सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। अब सपोज़ इस वाले में करने पे जो हमारा ब्लू पार्ट है वो ब्लू ही रहेगा, और यदि मैं देखूं तो रेड पार्ट मेरा ऊपर था और जो डिप किया हुआ पार्ट था, मतलब हमने जब लिटमस को डिप डिप किया है तो ये एज it is रहा है, आधा ब्लू और आधा येलो। जो हम रेड हमारा जो था बेसिक सॉल्यूशन में हमारा ब्लू हुआ था पोर्शन, वो हमारा अभी भी ब्लू रहा है, रेड में चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो जब लिटमस रेड में चेंज नहीं होगा, इसका क्या मतलब है कि वो एक हमारा एस न्यूट्रल सॉल्यूशन है, राइट है। यदि हमारा ब्लू लिटमस चेंज नहीं हुआ कलर में, क्योंकि एसिड होता तो रेड में चेंज हो जाता, but it doesn't turn the blue litmus red, means solution कैसा है आपका, न्यूट्रल है, राइट। अब ऑब्वियस सी बात है कि तीसरे में हमारा एसिड ही होगा, तो अब ये ऑब्वियस हो जाता है कि तीसरा एसिड है, फिर भी हम इसको करके देखेंगे, सेम लिटमस को हम डिप करेंगे इसमें और हम देखेंगे कि जो हमारा ब्लू पार्ट है वो रेड में टर्न होगा। अब यहाँ हम देख रहे हैं, मैंने जब इसको डिप किया है तो ये तुरंत ही क्या हुआ, रेड में लिटमस पेपर चेंज हो जाएगा, blue colour turn red. Red में टर्न होने का मतलब क्या है कि ये हमारा सॉल्यूशन कैसा है आपका, ये हमारा सॉल्यूशन है एसिडिक, इसीलिए ये रेड में टर्न हुआ है, तो ये सॉल्यूशन हमारा एसिडिक है। तो इस तरह से हम इस आंसर को देख पाते हैं। आपको एक लिटमस पेपर लेना है, जैसे मैंने दिखाया रेड से करना है टेस्ट, तो रेड से यदि आपने किया है तो जिसमें वो ब्लू होगा, तीनों में आप डिप करोगे वन बाय वन, जिसमें इसका कलर ब्लू होगा वो बेसिक हो जाएगा। फिर उस ब्लू वाले को आप डिप करोगे जिसमें ये रेड होगा वो एसिडिक हो जाएगा, और जिसमें चेंज नहीं होगा कलर वो न्यूट्रल हो जाएगा। तो आप आंसर लिख सकते आप आंसर लिख सकते हो, put red litmus paper turn by turn in all the test tube. पहले आपने तीनों में red litmus paper डाला है। In which test tube it turns blue means it is a basic solution, ठीक है, जहाँ पर ब्लू में टर्न होगा वो बेसिक हो जाएगा। एक test tubes आपकी अलग होगी, अब दो बची हैं। तो now this blue litmus dip in other two test tube in which it turns to red, जहाँ पर ये रेड टर्न होगा means it is an acidic solution, और in which test tube there is no change in any litmus paper means it is a neutral solution. तो इस तरह से आप आंसर करोगे। I hope अच्छे समझा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.